बेटी बचाओ बेटी बढ़ाओ का नारा हम क्यों लगाते हैं? जब हमारी बेटियां अपने घरों में अपने रिष्टों में ही महफूज नहीं हैं। बाहर से बचाने आप कैसे जाएंगे जब वो अपने घर में हवस का शिकार बन रही हैं। किसकी बुरी नजर से बचाएंगे जब हर नजर गिदवाली होकर उसे नोचने को तयार बैठी हैं। क्या कहेंगे आप जब आपको पता चलेगा कि एक मासूम बच्ची से दुशकर्म होता है और ये घिनोनी हरकत करने वाला कोई और नहीं बल्कि उसके भाई ही हैं। उदैपुर के अंबमाता थाने में 11 साल की नबालिक बच्ची के साथ दुशकर्म के मामले में दो नबालिक बच्चों को डिटेन किया गया है। उन्हें की शोर नियाले में पेश किया गया जहां से दोनों को संपरिशन ग्रह भेज दिया गया। बतादें कि घटना 14 जून की है मासूम बच्ची अपनी सगी बुआ के यहां आई थी। जहां बुआ के 13 और 15 वर्ष के नबालिक फुफेरे भाईयों ने मासूम बच्ची के साथ ये कांड कर डाला। नबालिक बच्ची की तबियत बिगडने पर जब परीजन उसे अस्प होस्पिटल में ऑपरेशन होना था और इसी कारण बच्ची को बुआ के यहां छोड़ गए थे। इसके बाद फुफेरे भाईयों ने इस वार्दात को अंजाम दिया। वार्दात के बाद जब बच्ची की तबियत बिगडने लगी तो बड़ी बहन उसे एमबी बताया डॉक्टर ने उपचार के बाद उसकी बहन को इस पूरे घटना करम के बारे में बताया। तब जाकर बड़ी बहन ने अबमाता थाने में फुफेरे भाईयों के खिलाफ मामला दर्च कराया है।